नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digital Tyari में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, platform book का सॉल्यूशन कर रहे थे, बड़ी ही अच्छी किताब है, बहुत ही ज्ञानवर्धक है, बहुत ही ज़्यादा हमें प्रैक्टिस करवाती है हमारे आने वाले एग्जाम्स के लिए। हम लोग काफ़ी पेपर कर चुके हैं, बिल्कुल अंतिम दौर में हैं। और दोस्तों आज हम सॉल्व करेंगे 18/4/2016 को शिफ्ट 2 में जो पेपर आयोजित हुआ वो। आइए शुरू करें। पहला सवाल देखते हैं, कंप्यूटर शब्दावली में MIPS का अर्थ क्या है? देखिए, कंप्यूटर शब्दावली में MIPS जो है वो बताता है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड को। जितना फास्ट कंप्यूटर होता है उसका MIPS उतना ही ज्यादा होता है। निम्नलिखित में से अमेरिकी गोल्फ खिलाड़ी कौन है? टाइगर वुड्स। देखते ही टिक होना चाहिए, Tiger Woods one of the legendary खिलाड़ी रहे हैं। पानी का घनत्व क्या होता है? देखिए, पानी का जो घनत्व है उसको आप डेंसिटी कहते हैं, वो 1000 किलो प्रति घन मीटर है, है ना, 1000 पर क्यूबिक मीटर। घन मीटर को क्या बोलते हैं अपन? क्यूबिक मीटर, जो कि 4 डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम होता है, उसके बाद घटने लगता है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए, हमारा जो वर्तमान सुप्रीम कोर्ट है इसको 1950 के अंदर वापस रिकंस्ट्रक्ट किया गया था। हालांकि भारत में एक सेंट्रल कोर्ट जो है जिसको आप सुप्रीम कोर्ट बोलते हो, ये 1935 के भारत शासन अधिनियम में आ चुका था, परंतु 1950 के अंदर इसका पुनर्गठन किया गया। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश और 7 अन्य न्यायाधीश बैठाए गए। ध्वनि के माप की यूनिट क्या है? डेसिबल। ध्वनि को नापने के लिए अपन किसका प्रयोग करते हैं? डेसिबल, डीबी लिखते हैं ना अपन। नेक्स्ट देखो, शक्कर के घोल में शक्कर एक विलायक है, नहीं नहीं, घुला हुआ पदार्थ है, बिल्कुल सही है, शक्कर घुला हुआ पदार्थ है। विलायक तो है जिसमें आप घोल रहे हैं। उत्तल दर्पण का प्रयोग किसमें किया जाता है? वाहनों में रिव्यू मिरर, बिल्कुल सही है। कॉन्वेक्स लेंस जो मिरर है, ऐसा दर्पण जो बीच में से, जो किनारों पर से पतला है, बीच में से उभरा हुआ है, ऐसा उत्तल दर्पण कहलाता है। वाहनों के अंदर जो अपन ये साइड मिरर लगाते हैं, ठीक है, ये उत्तल दर्पण है जिसके अंदर अपन को इमेज जो है वो हमेशा इमेजिनरी या आभासी दिखाई देती है। यानी कि इतना बड़ा ट्रक है और वो पूरा इतने छोटे से में आपको दिखाई दे देता है। कई बार वो बहुत दूर होते हैं, अपन को पास दिखाई देते हैं। That is called convex mirror. निम्न में से किस उपकरण में जायरोस्कोप का प्रयोग किया जाता है? तो पहले तो देखो जायरोस्कोप क्या होता है। जायरोस्कोप का मतलब होता है कि जब आप जमीन के बिल्कुल एकदम पैरेलल है या 90 डिग्री के ऊपर है, ठीक है, यानी एकदम आप ऐसे सिंपल खड़े होने चाहिए, मतलब आपका इंक्लिनेशन किसी भी तरफ नहीं होना चाहिए, आप एकदम प्लेन सरफेस पे होने चाहिए, दैट इज कॉल्ड जायरेशन। तो अपन जो माउस प्रयोग करते हैं ना, माउस माउस को एकदम लेवल पे होना चाहिए, इसलिए उसमें जायरोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। निम्न में से किस क्रिकेट खिलाड़ी को एमसीसी लॉर्ड्स की मानद सदस्यता प्रदान की गई थी? तो देखिए, सचिन तेंदुलकर ऐसे भारत के खिलाड़ी हैं जिनको लॉर्ड्स की ऑनरेरी जिसको बोलते हैं मेंबरशिप प्रदान की गई थी।
किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ये तो आपने रट ही लिए होंगे, ठीक है। ए से रतौंधी, बी से बेरी बेरी, सी से ये स्कर्वी। कंप्यूटर के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है? देखिए कंप्यूटर का जो कंट्रोल यूनिट है ना, इसे नर्व सेंटर कहा जाता है। तेरहवीं सदी में बख्तियार खिलजी ने बंगाल के किस राजा को पराजित किया? तो देखिए इस बख्तियार खिलजी ने सेन वंश का अंतिम शासक था लक्ष्मण सेन, ठीक है। इनके प्रसिद्ध दरबारी कवि थे जयदेव। जयदेव ने लिखा था गीत गोविंद। गीत गोविंद बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, ठीक है। वो जयदेव इसी के दरबारी कवि थे। इसी को अंत करके बंगाल के अंदर खिलजी राजवंश की या मुस्लिम राजवंश की पहली स्थापना बख्तियार खिलजी ने की थी। डायनामाइट का निर्माण अल्फ्रेड नोबल ने किया था। अल्फ्रेड नोबल स्वीडन के रहने वाले थे, इन्हीं के नाम के ऊपर नोबल पुरस्कार दिए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, पहले के चेरा वंश ने किन राज्यों पर शासन किया? देखिए चेर, चोल और पांडे ये दक्षिण भारत के राजवंश थे। इसमें से चेर डायनेस्टी जो इन्होंने तमिलनाडु और केरल के भागों पर शासन किया है। शरीर का कौन सा अंग खून के शुद्धिकरण से संबंधित है? आ, शुद्धिकरण है ना, तो देखो इसका शुद्धिकरण हमारा होता है गुर्दों के अंदर। हमारे रक्त जो है ना वो हमारा शरीर के अंदर जो भी ऐसे अनवांटेड आइटम होते हैं, जो जैसे कोशिकाएं जो है ना वो अपना जो भी आ, निकालती है अपशिष्ट पदार्थ, उनको ब्लड जो है वो गुर्दों तक लेके जाता है, फिर गुर्दे उसको छानते हैं, अलग करते हैं। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? देखिए विश्व कैंसर दिवस जो है ये चार फरवरी को मनाया जाता है। आनुवांशिकता के नियम किसने प्रस्तावित किए थे? तो देखिए आनुवांशिकता का जनक कहा जाता है ग्रेगर मेंडल को, जिन्होंने वो मटर के पौधे पर प्रयोग किए थे ना। निम्नलिखित में से किस साम्राज्य के दौरान चन्नाकेश्वरा मंदिर का निर्माण किया गया था? बहुत फेमस मंदिर है चन्नाकेश्वरा मंदिर, होयसल राजवंश में। इसमें इतने बढ़िया पॉलिश मिरर लगा, सॉरी वो पत्थर लगाए गए, ग्रेनाइट के पत्थर है, और मतलब आप समझो इतने पॉलिश उन्होंने करके उसको लगा रखी है कि आज भी आश्चर्य का विषय है। नेक्स्ट देखिए, स्टेट ड्राइव, स्टेट ड्राइव पुस्तक है यार सुनील गावस्कर की, ठीक है। सुनील गावस्कर की आत्मकथा जो है ना, आत्मकथा सुनील गावस्कर की आत्मकथा जो है उसका नाम है सनी डेज। सनी डेज ये सुनील गावस्कर की ऑटोबायोग्राफी है और ये इन्होंने लिखी है। भारत फिल्म उद्योग के सेलुलाइड मैन, सेलुलाइड मैन के नाम से प्रसिद्ध थे दोस्तों पीके नायर। नेत्रानी द्वीप लक्षद्वीप का एक द्वीप है। नेत्रानी कहाँ है? लक्षद्वीप का एक द्वीप है। नेक्स्ट देखिए, किसे ब्लैक ब्यूटी कहा जाता है? पंचतंत्र का कौवा, कच्चा पेट्रोल, रेपेंजल, मार्स से। देखो मंगल ग्रह से एक काले कलर का पत्थर जो है हमें प्राप्त हुआ है, उसे ब्लैक ब्यूटी नाम दिया गया है। मिस्र का सबसे बड़ा पिरामिड, देखो वैसे तो गीजा का पिरामिड है, गीजा ऑप्शन नहीं है तो फिर कुफू का पिरामिड अपन को लेना पड़ेगा। वैसे सबसे बड़ा गीजा का है, अब गीजा ऑप्शन में नहीं है तो उसके बाद एक कुफू है।
अंतरिक्ष की सैर करने वाली प्रथम चीनी महिला वो थी लियू यांग। चलो ठीक है, नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से कौन सी झील सलाइन सोडा झील है जो उल्कापात के प्रभाव से बुल्धाना जिले में बनी थी? देखो भारत की ये लोनार झील जो है महाराष्ट्र में स्थित है। ये जो है एक क्रेटर झील का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? क्रेटर झील, जिसका निर्माण ये बिलीव किया जाता है कि अंतरिक्ष एक उल्कापिंड आके टकराया था, उससे खड्डा हुआ, उससे ये बनी है। भारत की स्वतंत्रता के तुरंत बाद गोवा गोवा पुर्तगाली राज्य था। देखो उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आजाद हो गए, पर गोवा पर पुर्तगालियों ने उन्नीस सौ इकसठ तक कब्जा रखा है। उन्नीस सौ इकसठ के अंदर फिर भारतीय सेना ने एक अभियान करके छुड़ाया था। सूखी बर्फ, ड्राई आइस, कार्बन डाइऑक्साइड का ठोस रूप, कार्बन डाइऑक्साइड का जो सॉलिड फॉर्म होता है ना, उसको ड्राई आइस भी कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, एच एफ चिन्ह के एलिमेंट हेफेनियम का निम्नलिखित में से किस स्थान पर दिया गया? देखो ये एक नया एलिमेंट खोजा गया था हेफेनियम, जिसे कोपेनहेगन, ठीक है, डेनमार्क है ना, डेनमार्क देश, डेनमार्क देश की राजधानी है कोपेनहेगन, वहां पर जो सबमिट हुई थी वैज्ञानिकों की, उसमें हेफेनियम नाम दिया गया था। सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से संचालित विश्व का प्रथम हवाई अड्डा, बड़ा फेमस सवाल है, अभी तक ये क्वेश्चन आता है, 2016 में पूछा गया था, बट अभी तक ये पूछ रहे 2020 तक भी। कोचीन हवाई अड्डा विश्व का पहला हवाई अड्डा है जहां पूरी तरह से सोलर पावर होगी। किस भारतीय शहर को गुलाबी शहर कहा जाता है? तो ये तो आसान है, जयपुर को गुलाबी शहर कहा जाता है और हमारे शहर जोधपुर को सन सिटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सन सिटी, है ना, सूर्य नगरी, ये भी ध्यान रख सकते हैं आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष सुमित्रा महाजन किस निर्वाचन क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करती है? सुमित्रा महाजन इंदौर निर्वाचन क्षेत्र से लगातार आठ बार लोकसभा का चुनाव जीती थी। सुमित्रा महाजन लोकसभा की अध्यक्ष रही है, परंतु ये दूसरी महिला अध्यक्ष बनी थी, लोकसभा की दूसरी महिला अध्यक्ष बनी। पहली महिला अध्यक्ष जो बनी लोकसभा की वो थी मीरा कुमार। ध्यान रखिएगा, लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? मीरा कुमार। और दूसरी महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? ये सुमित्रा महाजन। डब्ल्यू डब्ल्यू का विस्तार वर्ल्ड वाइड वेब, बिल्कुल आसान था ये तो, सोचना ही नहीं था। निम्न में से कौन सा जीन मोलस्क परिवार से संबंधित है? देखो मोलस्क परिवार होता है जो रेंग कर चलता है और इसमें घोंगा बिल्कुल फिट बैठता है। देशबंधु नवयुवक संघ का गठन किसने किया था? थोड़ा हिस्ट्री का क्वेश्चन है। दक्षिण भारत के अंदर देश बंधु नवयुवक का संगठन का गठन त्रिपुर कुमरन ने किया था। कुमारन है वैसे, कुमरन लिख दिया इसने। मेकिंग इंडिया ऑसम, दोस्तों ये जो पुस्तक है चेतन भगत की है। चेतन भगत की बड़ी कई सारे हाफ गर्लफ्रेंड वगैरह जो है चेतन भगत की पुस्तकें हैं। माइक्रोसॉफ्ट के मुख्य अधिकारी कार्यकारी अधिकारी के रूप में सत्या नडेला ने किसकी जगह ली है?
जगह किसने ली है? देखिए स्टीव बॉलमर जो है उन्होंने सत्या नडेला को रिप्लेस करके सीईओ बने थे। क्रिस्टियानो रोनाल्डो फुटबॉल खिलाड़ी किस देश का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो बड़ा आसान है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है ये पुर्तगाल देश के हैं। One of the finest footballer we have today, Cristiano Ronaldo पुर्तगाल देश के हैं और लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के हैं। बांग्लादेश को किस देश से स्वतंत्रता मिली? तो देखिए बांग्लादेश बनता है 1971 में, उससे पहले पाकिस्तान के कब्जे में था, पाकिस्तान से ही टूट कर फिर 1971 में बांग्लादेश बना था। ओके, तो ये दोस्तों हमारे इस पेपर का अंतिम सवाल था। नेक्स्ट लेक्चर में अपन शिफ्ट थ्री का पेपर जो है वो सॉल्व करेंगे। देखिए एक दिन में एक पेपर ठीक है, कई लोग बोलते हैं दो भी डालिए तीन भी डालिए, देखिए एक साथ करके कोई फायदा नहीं है। ये ऑलमोस्ट चालीस एक सवाल होते हैं, इतने सारे आप याद भी नहीं रख पाओगे एक बार में। अब ये दस दस मिनट के पंद्रह पंद्रह मिनट के वीडियो बनते हैं, आप इनको आराम से दिन में दो तीन बार सुनिए, चीजें आपको याद रहनी शुरू हो जाएगी। मैं आपसे वादा करता हूँ, एक बार आप आजमा के तो देखिए इस चीज को, एग्जाम जब तक आएगा कई सारी जनरल नॉलेज का भंडार आपके पास होगा। बात समझ रहे? मेरा यही उद्देश्य है कम समय में मैं आपको ज्यादा जानकारी दे पाऊं। तो दोस्तों इस लेक्चर में हम इतना ही करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम वापस मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.